दिन भर की सबी बड़ी खबरों के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही इस बेल आइकन को दबाना ना भूले जिससे आपको मिल सके हमारे हर लेटिस वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले हलो दोस्तो जादातर लोगों को मूबाइल फोन तकीये के नीचे रखने की आदत होती हैं रात में वाटसेप्स, फेसबूक और वेब सिरिस देखते देखते मूबाइल को सही जगा रखना अकसर भूल जाते हैं तो कई लोग जानबुच कर मोबाइल को अपने तक्ये के नीचे रखकर सोते हैं। मलेशिया की रहने वाली 58 साल की महिला ने भी ऐसा ही किया। और महिला अपना मोबाइल फोन तक्ये के नीचे रखकर सो जाती है। और ठीक आदे घंटे के बाद उसे अचानब सुबह साड़े 4 बजे सिर के नीचे से जोर से पठा का फटने जैसी आवाज आती है। महिला को अंधिरे में सिर्फ जमीन पर चिंगारी ही नजर आती है। वो दोड़ के लाइट अन करती है और देखती है कि जमीन पर दिख रही चिंगारी उसके फोन से आ रही है। और ये पठा के की जैसी आवाज फोन फटने की थी। फोन फटकर इतनी तेजी से जमीन पर गिरता है तकिये के पास रखी उसकी हैर क्लिप तक जल जाती है। महिला ने बताया मैंने राच चार बज़े तक फोन का इस्तेमाल किया और बाद में रोजाना की तरह तकिये के नीचे रख दिया। मैंने चारजिंग पर लगा कर फोन का इस्तेमाल नहीं किया और ना ही राच भर चार्ज पर लगाया। तकिये के नीचे रखने से ये बलास्ट हुआ। महिला ये फोन 6 सालों से इस्तेमाल कर रही थी और उसने दिये इंटर्वियू में कहा है कि तक्ये की वज़े से उसकी जान बची है इसलिए कभी भी मोबाइल को अपने आसपास रख कर ना सोये इस खबर में अभी के लिए बस इतना ही वीडियो को लाइक करे और अपने दोस्तों के साथ वाट्सअप फेस्बुक पर शेयर जरू करे जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले बेल आइकन को दबाना ना भूले ताकि आपको मिल सके हमारे हर लेटिस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले धन्यवाद